सभी प्यारे दोस्तों को अनुसर का एक बार प्यार भरा नमस्कार। Aroma Chemistry Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूं। जैसा कि PGT एग्जामिनेशन में जो बहुत सारे पेपर्स हैं जिनके बारे में जानकारी ली, ये सब पेपर्स अगर मैं आपसे बात करता हूँ, ये Chemistry के PGT के पेपर्स हैं जिनको स्टडी किया गया और स्टडी करने के बाद हमने ये निकाला है एवरेज क्वेश्चंस का जो नंबर निकाला है कि हम लोगों को कि क्या-क्या चीज़ें पढ़नी चाहिए, किन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए, इस बात पर आज हमारी पूरी चर्चा होगी। तो वीडियो में पूरा बने रहिएगा और साथ ही साथ इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि आपको किन टॉपिक्स के अलावा किस, जैसे आप जानते हैं कि ऑर्गेनिक Chemistry है, फिजिकल Chemistry है और इनऑर्गेनिक Chemistry, यानी Chemistry को हम लोग जनरली तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, ये तो आपको अच्छे से जानकारी है। यानी कि अगर मैं आपसे कहूँ कि Chemistry को पर्टिकुलर हम लोग कितने पार्ट में डिवाइड करते हैं, यहाँ पर मैं आपसे कहने की कोशिश करूँगा कि Chemistry को हम लोग जो हैं वो डिवाइड कर लेते हैं तीन पार्ट्स में। लेकिन यहाँ जो तीन पार्ट Chemistry के हैं उसमें ख़ास बात क्या होनी चाहिए, ये बात भी आपको ध्यान देनी पड़ेगी। यानी कि सबसे पहले आप जानते हैं कि भाई हम लोगों को फिज़िकल Chemistry पढ़नी पड़ती है, फिज़िकल Chemistry पढ़नी पड़ती है। एक Chemistry को हम लोग बोलते हैं भैया ऑर्गेनिक Chemistry बोलते हैं, ऑर्गेनिक Chemistry पढ़नी पड़ती है। तो यहाँ पर ऑर्गेनिक Chemistry, फिज़िकल Chemistry और साथ में एक हो जाती है हमारी इनऑर्गेनिक Chemistry, इनऑर्गेनिक Chemistry. अब इनऑर्गेनिक Chemistry के बाद कुछ क्वेश्चन हमारे जनरल Chemistry से चले जाते हैं जो फिजिकल और इनऑर्गेनिक का कॉम्बिनेशन बोली जाती है। तो फिर यहाँ पर मैं एक चीज़ और बढ़ाऊंगा जिसको हम लोग बोलते हैं कौन सी Chemistry, जनरल Chemistry का नाम देते हैं। तो अब हम लोग यहाँ पर जनरल Chemistry और बढ़ाएंगे। तो यानी कहने का मीनिंग ये है कि यहाँ पर जनरल Chemistry यानी कि जीसी और बढ़ा देता हूँ। तो आखिरकार किस Chemistry पर हमें ज़्यादा फोकस कर लेना चाहिए, किस Chemistry पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, इन सब बातों से जुड़ी हुई पूरी जानकारी आज आपको दूंगा इस प्रॉपर वीडियो में। यानी कि आपको किस Chemistry पर बहुत फोकस करना है, कौन सी Chemistry पर ज़्यादा नंबर हमें मिल सकते हैं, किस Chemistry से हमारा सिलेक्शन हो सकता है, कौन सी Chemistry ज़्यादा पढ़ें, इन चीज़ों पर हमें पूरा ध्यान देना पड़ेगा। तो ओवरऑल हम PGT एग्जामिनेशन के जो पेपर्स हैं उन पेपर्स को हमने 2009 से लेकर के और 2021 तक के पेपर, यानी कि यहाँ पर 2021 में लिखे दे रहा हूँ, इनके पेपर का मैंने जो पूरा आइडिया लिया है, पूरा जो समझा है कि कुछ वेरिएशन 5 से 10 क्वेश्चन का चला, बाकी सब लगभग सेम रहा। लेकिन 2010 में पेपर बहुत ही चेंज था। 10 और 11 की अगर मैं बात करता हूं तो पेपर में बहुत बड़ा परिवर्तन था, तो वो भी आपको डिस्कशन करूंगा, तो वो एंड में बताऊंगा कि आखिरकार उसमें क्या परिवर्तन था। देखिए, अगर आप लोग फिजिकल Chemistry पर ध्यान देते हैं तो फिजिकल Chemistry, अधिकतर लोगों को लगता है कि फिजिकल Chemistry हमारा सिलेक्शन रोक लेगी।
लेकिन ऐसा नहीं है कि फिजिकल केमिस्ट्री केवल सिलेक्शन रोक पाए। आपको देखना है कि टोटल पेपर, यानी कि अगर मैं क्वेश्चन का नंबर देखता हूं तो यहाँ पर मैं आपसे बताने की कोशिश करूंगा पूरी तरीके से कि क्वेश्चन का नंबर जो होता है वो 125 अभी तक के एग्जामिनेशन में 125 था और इंटू 3.4 यानी कि टोटल जो क्वेश्चंस रहते थे वो हमारे 125 रहते थे और एक क्वेश्चन 3.4 मार्क्स का हमारा पूरा रहता था। जैसा कि हमें ये पेपर समझाता है और पेपर बताता है कि भाई 3.4 का है और टोटल हमारा हो जाता है, नीचे आपको निर्देश में भी लिखा होगा 2 घंटे का समय रहता था और 425 नंबर हमें इसमें गेन करने रहते थे और 425 मैक्सिमम मार्क्स इसके रहते, इसमें जहाँ पर भी कट ऑफ बने वो बनती थी। ये एक तरीका था। लेकिन आपको जानकारी दूंगा कि इसमें अगर मैंने जो नोटिस किया है अब तक 5 क्वेश्चन तो जाते थे लगभग जनरल केमिस्ट्री में, मात्र 5 से 6 क्वेश्चन। अब ये प्लस माइनस आप 2-4 क्वेश्चन तो रखना ही पड़ेंगे। 5 क्वेश्चन यहाँ थे। सबसे ज़्यादा जो आई वो थी हमारी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। 2021 का पेपर उठाइए, इसमें मैंने 50 क्वेश्चन का दायरा देखा है। अगर आपके पास पेपर है, आपने दिया है, तो आप आइडिया लगा लेंगे कि 50 क्वेश्चन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से आए। सबसे ज़्यादा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आई और इस ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ने ही हिला दिया था 2021 का पेपर। इसी ने ही लोगों को डैमेज कर दिया था। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से टफेस्ट क्वेश्चंस ढूंढ के बनाए गए थे, तो यहीं से लोग सिलेक्शन से बाहर हो गए थे। तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ने सिलेक्शन से बाहर कर दिया था 2021 में बहुत सारे हमारे साथियों को। और अगर मैं फिजिकल केमिस्ट्री देखता हूं तो इसमें मात्र लगभग 35 क्वेश्चन, 30 से 35 क्वेश्चन थे। लेकिन मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा, यहाँ पर आप 30 से 35 हैं तो फिर 5 क्वेश्चन ऐसे भी थे जनरल और नॉर्मली से जुड़े हुए थे। मैं यहाँ पर केवल 30 क्वेश्चन, आप पेपर उठाइए और नोट करिए और चेक करिए उसमें से क्या लगभग 30 क्वेश्चन फिजिकल केमिस्ट्री के थे। और यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ कि 40 क्वेश्चन इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से उठाए गए। तो जो लगता था कि ज़्यादा होगा वो कम रहा, यानी फिजिकल केमिस्ट्री मात्र 30 क्वेश्चन पर चली गई और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री 50 पर चली गई और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री 40 पर चली गई। यही अगर मैं दायरा उठा लेता हूँ 2013 का पेपर का, तो उसमें भी बहुत बड़ा वेरिएशन नहीं, वहाँ भी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत ज़्यादा अमाउंट में आई थी। तो यानी कि ओवरऑल कहने का मीनिंग है कि हम लोग किन चीज़ों पर फोकस करना चाहिए। तो यहाँ पर एक चर्चा और भी कर लेते हैं कि अब हमारे पास में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कवरेज, यानी कि सबसे पहली प्रेफरेंस हम लोगों को ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पर देनी चाहिए, यानी कि हमें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ज़्यादा पढ़नी चाहिए। और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ने के लिए जिन किताबों का हम जिक्र करेंगे उनकी भी आपसे बात कर लेता हूं। तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ने के लिए यानी कि अगर हम लोग 50 क्वेश्चन कर लेते हैं तो 50 क्वेश्चंस का मतलब ये हो जाता है कि अगर हम यहाँ पर पेपर का 50% लगभग कवरेज कर ले जाएंगे। अगर 125 में से सिलेक्शन का क्राइटेरिया लगभग 90 की रेंज जाती है, तो 90 का मतलब है कि अब हम लोग लगभग 50% के कवरेज पर जा चुके हैं। तो 50 क्वेश्चंस का मीनिंग ये निकल करके आता है कि अगर आपने 50 क्वेश्चन किए तो फिर ऑर्गेनिक के टफेस्ट टॉपिक पर फोकस करिए। नंबर वन जीओसी पर बहुत ज़्यादा फोकस करना है आपको, बिल्कुल छोड़ना नहीं है। और जीओसी के बाद में जो टॉपिक सबसे ज़्यादा कवरेज किए हैं इन्होंने, वो टॉपिक आपके हैं अल्कोहल है, एल्डिहाइड, कीटोन, यानी कि जो केमिस्ट्री अगर मैं कहूँ तो एरोमेटिक केमिस्ट्री को बहुत ज़्यादा तवज्जो दी है, यानी कि एरोमेटिक केमिस्ट्री, जो एरोमेटिक केमिस्ट्री है उसको ज़्यादा फोकस किया गया है। और एरोमेटिक केमिस्ट्री में चाहे वो हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड हो, चाहे फिर वो आपके दूसरी कैटेगरी के क्वेश्चंस हों, उसमें मतलब जो बेंजीन से जुड़े हुए क्वेश्चंस थे उनको बहुत ज़्यादा फोकस कर दिया। अगर आप पेपर उठा लेंगे तो फिर यानी कि बेंजीन रिलेटेड कंपाउंड को ज़्यादा ध्यान दिया गया है पेपर में। तो ये चीज़ भी आपको नोट करना पड़ेगी कि हम लोगों को ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कहाँ पर ध्यान देना है, कौन से पॉइंट पर फोकस करना है, वो चीज़ भी हमें ध्यान देनी पड़ेगी। तो बेंजीन की अगर मैं बात करता हूँ तो बेंजीन से रिलेटेड कंपाउंड को ज़्यादा तवज्जो दी थी पेपर वालों ने। तो फिर यहाँ पर एक बात ध्यान देना कि बेंजीन से रिलेशन जो भी कंपाउंड रखता होगा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। ये बात 2021 की कर रहा हूँ मैं। 2021 के पेपर में अगर ध्यान देना पड़ेगा आपको तो ये चीज़ भी ध्यान देनी पड़ेगी कि क्वेश्चन में मैकेनिज्म बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा उठाए गए थे। अगर आप क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में ये भी नोट करिए कि मैकेनिज्म बेस्ड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा उठाए गए थे और ये क्वेश्चन मैकेनिज्म बेस ही जो थे वो कन्फ्यूज़न क्रिएट कर रहे थे, यानी कि कन्फ्यूज़न अगर कहीं क्वेश्चन से था तो फिर यहीं पर आकर के हुआ था। तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पर आपको विशेष ध्यान देना है कि नंबर वन पर आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री रखनी है, यानी ध्यान देना पड़ेगा कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हमारी फर्स्ट प्रिपेयर हो जाए। तो यानी कि टॉप मोस्ट जो केमिस्ट्री होनी चाहिए, ऑर्डर क्या होना चाहिए केमिस्ट्री पढ़ने का ऑर्डर हमारा ये होना चाहिए कि सबसे नंबर वन पर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हम लोग पढ़ें, नंबर वन पर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ें। उसके बाद और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ने के लिए मैं आपको सलाह दूंगा कि आप जो बुक का यूज़ करें वो मेरे हिसाब से जगदम्बा सिंह जी की बुक को यूज़ करें, ठीक है। यानी कि जगदम्बा सिंह जी की जो बुक है वो मुझे लगता है कि बेटर है। और उस बुक में एक ख़ास बात ये भी कि मैक्सिमम क्वेश्चन का कवरेज भी किया गया है। तो आप जे सिंह की किताब भी पढ़ लीजिए, मुझे लगता है ये बात आपको ठीक है इजी समझ में आ गई होगी। इसके दोनों तीनों वॉल्यूम आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का कवरेज इससे भी हो सकता है। दूसरा, इसके लिए आपको एम के जैन की किताब भी पढ़नी चाहिए। एम के जैन या मॉरिसन वाइड दोनों देखिए, मैं जहाँ तक मैं इन किताबों को जो है वो देखा कि क्वेश्चन यहाँ से मिले हैं, क्वेश्चन यहाँ से मिले हैं। और तीसरी चीज़ ये है कि मैकेनिज्म के लिए आपको जेरी मार्च की किताब पढ़नी चाहिए, मेरे हिसाब से जेरी मार्च की किताब पढ़नी चाहिए। तो ये बात आप ध्यान दीजिए, इन तीनों किताबों से आप अपनी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को परफेक्ट कर पाएंगे। तो नंबर वन पे हमें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ज़रूर लेके जानी है और नंबर टू पर हमें ले जानी है फिजिकल केमिस्ट्री, वो सॉरी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। यानी कि नंबर सेकंड पर हम अगर देख पा रहे हैं तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री अगर कवरेज कर लेते हैं तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपको एक चीज़ नोट करिए, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री जब पढ़ते हैं आप तो ये जनरल केमिस्ट्री भी कवरेज कर जाती है, क्योंकि inorganic chemistry plus general chemistry ये दोनों कवरेज आपकी हो जाएंगी। जनरल केमिस्ट्री को अगर आप देखोगे तो ये दोनों चीज़ें कवरेज करके ले जाएंगी सत्य प्रकाश जी की बुक से। सत्य प्रकाश जी की बुक से पढ़िएगा और सत्य प्रकाश जी की बुक से अगर आप पढ़ते हैं तो फिर मैं आपसे ये कहने की कोशिश करूंगा, इसके दोनों वॉल्यूम, वॉल्यूम नंबर वन और वॉल्यूम नंबर टू को अगर आप पढ़ लेते हैं तो दोनों केमिस्ट्री आपकी कवर हो जाएंगी। तो सेकंड नंबर पर इसको ले आइए। फिजिकल केमिस्ट्री में अगर आप गुरदीप राज की बुक पढ़ लेते हैं तब भी ठीक है, और नहीं तो फिर आप पुरी शर्मा पठानिया को ज़रूर फॉलो फॉलो करें। तो फिजिकल केमिस्ट्री की अगर मैं बात कर लेता हूँ, इसे थर्ड नंबर पर लाऊंगा। हालांकि ये टफ केमिस्ट्री में भी गिनी जाती है, ये भी आप जानते हो। तो यहाँ पर आपको किताब का नाम याद रखना है, पुरी शर्मा एंड पठानिया। पुरी शर्मा का पठानिया की किताब को आप देखिए, ये किताब जो है वो मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर रहेगी आपके लिए। और अगर आप चाहो तो इजी बुक, मतलब बहुत ज़्यादा टफेस्ट बुक की यहाँ पर ज़रूरत नहीं आपको पढ़नी चाहिए। बहल एंड बहल की किताब भी आप यूज़ कर सकते हो। मैं बहुत इजी किताबों में चार अच्छी टफ किताबों का नाम बता करके आपसे बाई बाई लूटना नहीं चाह रहा हूँ, लेकिन मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये बहुत ईजी हैं दोनों किताबें। एक तो पुरी शर्मा पठानिया को देख लीजिए और एक मेरे हिसाब से बहल एंड बहल को भी आप देख लीजिए। बहल एंड बहल ये किताब भी क्वेश्चन को बहुत कवरेज कर रही थी, ये मैंने नोट किया था 2021 के पेपर में। तो यहीं पर अगर हम ऑर्डर केमिस्ट्री का देखना चाहें तो सबसे नंबर वन पर हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को ले जाएंगे, नंबर टू पर हम इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री को ले जाएंगे, नंबर थ्री पर हम फिजिकल केमिस्ट्री को ले जाएंगे। तो ये हमारा डिक्रीजिंग ऑर्डर रहेगा किसका, यानी कि डिक्रीजिंग ऑर्डर हमारा जाना चाहिए, decreasing order of study of study decreasing order of study of किसकी हो गई आपकी PGT chemistry. यानी PGT chemistry की अगर आपको तैयारी करनी है तो किस ऑर्डर में केमिस्ट्री को पढ़ें ये आपको पता लग चुका होगा। दोनों के नंबर को और मार्जिन को लेकर के चलते हैं और इसके बाद आप लास्ट में जनरल केमिस्ट्री को रख सकते हो। जनरल केमिस्ट्री में पाँच नंबर का पाँच क्वेश्चन का वेरिएशन है, तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में फिफ्टी क्वेश्चंस की दायरा जा रहा है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में लगभग चालीस क्वेश्चन का दायरा जा रहा है, फिजिकल केमिस्ट्री में तीस क्वेश्चन का दायरा जा रहा है और पाँच क्वेश्चन जनरल केमिस्ट्री के जा रहे हैं। तो अब आपको ये कहने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है कि हम लोगों को क्वेश्चन का कलेक्शन कहाँ पर किस पर ज़्यादा ध्यान देना है। तो फिर आप बिल्कुल बेफिक्र होकर इसी ऑर्डर में पढ़ें Chemistry को, तब आप हंड्रेड परसेंट PGT में सेलेक्ट हो जाएंगे। यानी कि PGT सिलेक्शन की ये बेस्ट स्ट्रेटजी है। PGT सिलेक्शन अगर आप चाहते हैं तो फिर आप नोट कर लीजिए कि PGT सिलेक्शन के लिए आपको किस ऑर्डर को अपनाना है और किस ऑर्डर को फॉलो करना है। अगर आप इस ऑर्डर को फॉलो करते हैं तो ये हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आप अपने पेपर को बेस्ट परफॉर्मेंस में ले जा पाओगे, अपने पेपर का बेस्ट सिलेक्शन दे पाओगे, अपने पेपर में सिलेक्शन के उस दायरे पर पहुंचा पाओगे जहां पर आप चाहते हो। तो इसलिए इस बात का ध्यान दीजिए कि अगर स्टडी वेल प्लान्ड है तो फिर सिलेक्शन भी वेल प्लान्ड हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। सीटों पर बिल्कुल ध्यान नहीं दीजिएगा, आपकी Chemistry परफेक्ट करिए, इस ऑर्डर में तैयार करिए, तो फिर हंड्रेड परसेंट आप सेलेक्ट हो जाएंगे। बहुत परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है। किस ऑर्डर में पढ़ें Chemistry आज आपने पूरा जान लिया, किन किताबों को फॉलो करें और किस ऑर्डर में पढ़ें, इस चीज़ पर हमारी आज विशेष चर्चा थी। तो आपने इस वीडियो को ध्यान देना है, इस वीडियो को फॉलो करना है और उम्मीद करता हूँ कि आपको इन चीज़ों से इस बात का भी ज्ञान हो गया होगा कि हमें किस बेस पर जा कर के Chemistry को पढ़ना है। तो यहाँ पर आपने पूरी प्लान्ड स्टडी को समझा, जाना, तो फिर ये वीडियो अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचा दीजिए, क्योंकि उनको भी इंतज़ार है कि आखिरकार किस Chemistry को हम लोग ज़्यादा पढ़ें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट कर दीजिएगा, अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर हो सके तो अपने दोस्तों तक ये वीडियो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि सिलेक्शन आपके साथ उनका भी होना चाहिए। ठीक है ना? चलिए, ओके, थैंक यू।